हो जो कि एज अ इंस्टेंट लोन आप लोग ले सकते हो। और यहाँ पे जैसे मैंने 2000 सेलेक्ट किया हुआ है कि मुझे 2000 रुपये तक का लोन चाहिए इंस्टेंटली, और रिक्वेस्ट के बटन पे जैसे मैं क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पे देख सकते हो कि मेरी डेट ऑफ बर्थ पूछी जा रही है जो कि केवाईसी वेरिफिकेशन है। केवाईसी वेरिफिकेशन और जितनी भी डिटेल्स यहाँ पे पूछी जा रही है, ध्यान रखना मन से कुछ नहीं भरना है, डॉक्यूमेंट में जो आपके दिया गया है ना वही भरना, तभी आपकी सारे के सारे प्रोसेस को अच्छे से चेक किया जाएगा। और जितना अच्छा आपने डॉक्यूमेंट सारी डिटेल्स लेकर भरा होगा वैसे ही उतना जल्दी आपका लोन यहाँ से ईजिली आपको अप्रूव्ड मिलेगा। फिर आपको डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना पैन कार्ड का नंबर भरना है, जो कि मैंने कहा था पैन कार्ड आधार कार्ड साथ में रखना, तो पैन कार्ड का यहाँ पे नंबर डालना है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं कि जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, खुश होंगे, सेफ होंगे और सबसे अहम बात अपने अपने घरों में होंगे। And welcome to this video. आज की इस वीडियो में अगर मैं आप लोगों से सवाल पूछूं कि क्या आप लोग भी छोटे से छोटे लोन अमाउंट को ईजिली लेना चाहते हो, क्या आप लोग भी चाहते हो कि जो ये पाँच हज़ार दस हज़ार तक का अमाउंट है ये भी आपको एज अ लोन मिल जाए? क्योंकि आपको पता है कि अगर आप बैंक्स वगैरह में लोन लेने जाते हो तो ये जो छोटे छोटे अमाउंट्स है इनको एज अ लोन नहीं दिया जाता है। आपको इस लोन को लेने के लिए अपने रिलेटिव्स के पास ही जाना पड़ता है, फिर वो आपको देते हैं और वो बहुत से तो नहीं भी देते हैं, तो ये कंडीशन होता है। लेकिन लोगों के पास जो है अब ये लोगों का सवाल बन जा, बनता जा रहा है धीरे धीरे, क्योंकि आपको पता है डिजिटल इंडिया बढ़ते जा रहा है और जिस तरीके से डिजिटल इंडिया आगे बढ़ते हुए जा रहा है वैसे ही लोगों के काफ़ी सारे सवाल बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे पहला टॉपिक आ चुका है कि यहाँ पे आपको छोटे लोन अमाउंट मिल सकते हैं क्या as a quick loan, instant loan? तो इसका जवाब है बिल्कुल हाँ। अगर आपको छोटे से छोटे अमाउंट्स की नीड है और अगर आप लोग उसे भी एज अ लोन लेना चाहते हो तो वो आपके इंस्टेंट लोन में जो है काउंट होता है। और इंस्टेंट लोन में आपको लोन का अमाउंट जो है वो कम देखने को मिलता है, लेकिन सबसे बड़ा फायदा यह है कि वो लोन आपको चौबीस घंटे के अंतराल से पहले पहले आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाता है। तो वो आज की इस वीडियो में हम लोग यही बताने वाले हैं कि वो कौन सा इंस्टेंट लोन एप्लीकेशन है जिसके माध्यम से आप लोग आज लोन अप्लाई करने वाले हो। मैं आपको बता दूं, यहां से जो भी मैं जिस लोन ऐप के बारे में आपको बताने वाला हूं, आप लोग मैक्सिमम यहां से दस हज़ार रुपए तक का लोन इजीली बोरो कर सकते हो। लेकिन यहां पे डिपेंड ये करता है कि आपकी एलिजिबिलिटी कितनी अच्छी है। अगर एलिजिबिलिटी आपके डॉक्यूमेंट्स की अच्छी है तो पूरा दस हज़ार तक का भी इंस्टेंट लोन मिल सकता है, और अगर एलिजिबिलिटी उतनी अच्छी नहीं है तो आपको जितना वो बताएगा उतना ही आपको लोन लेना पड़ेगा, मतलब उतना ही लोन आपको अप्लाई होना ही पड़ेगा, इससे ज़्यादा ना आप अप्लाई कर सकते हो ना वो आपको देंगे। तो ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी। लेकिन वही मैं आपको बताऊंगा कि किस लोन ऐप की मदद से हम लोग सारा काम करने वाले हैं। लेकिन आपको पता है कोई भी लोन प्लेटफॉर्म से लोन लेने जाओगे तो वहाँ पे आपकी आइडेंटिटी होती है सबसे बड़ी चीज़ आपका डॉक्यूमेंट। तो पैन कार्ड आधार कार्ड दोनों साथ में रख लेना, क्योंकि इन दोनों डॉक्यूमेंट्स का भी बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ने वाली है अभी आज की इस वीडियो में। और क्योंकि वीडियो में आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप समझाई जाएगी तो वीडियो के किसी भी पार्ट को कहीं भी स्किप ना करें, वरना ये आपके लिए बहुत बड़ी भूल साबित हो सकती है। और साथ ही अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हो, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो, तो करना कुछ नहीं है, सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें। वीडियो को लाइक करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं करोगे तो मुझे पता चलेगा कैसे कि आप लोग हमारी इस वीडियो को देख रहे हो। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें, वीडियो को लाइक करना बहुत आवश्यक है। लाइक करने के साथ साथ वीडियो को शेयर करें। इस वीडियो को शेयर करना है अपने उन सभी दोस्तों के बीच में जिनको लोन की आवश्यकता है, जो कि लोन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा चक्कर काटते हैं, परेशान होते हैं, उनको तब भी लोन नहीं मिलता है। और ख़ास तौर पर इस वीडियो को व्हाट्सअप शेयर व्हाट्सअप पर शेयर करो, फेसबुक पर शेयर करो, और स्पेशली उन सभी नीडी लोगों को शेयर करो, जो कि ज़रूरतमंद लोगों को शेयर करना जिनको वाकई में आवश्यकता है। और साथ ही जो सब्सक्राइब बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, क्योंकि इससे मेन फायदा ये होगा कि आप लोग हमारे कम्युनिटी के मेंबर बनोगे। दूसरा फायदा ये होगा कि आपको रोजाना बेसिस पे ये चीज़ पता चल जाएगी कि आपको लोन को कैसे अप्लाई करना है, आप नए नए तरीके सीख पाओगे और जब खुद आप नया तरीका सीखोगे तो आप दूसरों को भी तो सिखा पाओगे, तो इससे आपका मेन फायदा हो जाएगा। और साथ ही जो आपको कॉमेंट बॉक्स है, यहाँ पर आपको जाना है और यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको अपना पूरा नाम लिखना है, आप लोग किस जगह से वीडियो देख रहे हैं आपको ये लिखना है, और साथ ही आपके लोन लेने का मेन कारण, मेन चक्कर क्या है, ये नीचे मुझे जो है कमेंट बॉक्स में लिख के बता देना है, ताकि मुझे आप लोगों के लोन लेने का एग्जैक्ट रीजन पता चल सके। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आप लोगों को फॉलो आउट करनी होगी। अब हम शुरू करते हैं हमारे मेन वीडियो को और जानते हैं कि आप लोग कैसे यहाँ से क्विक लोन ले सकते हो, जिसे आप लोग इंस्टेंट लोन भी कहते हो। तो मैं बता दूं, ये है हमारी वीडियो जो कि आप लोग अपने मोबाइल स्क्रीन पर फिलहाल देख पा रहे हो। वीडियो के जस्ट नीचे आपको ये टाइटल देखने को मिल जाएगा जो कि मैंने अंडरलाइन कर दिया है। तो ये जो आपको टाइटल देखने को मिल रहा है, आपको करना कुछ नहीं है, इस टाइटल पर सबसे पहले क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस टाइटल पर क्लिक करोगे आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल जाएगा, थोड़ा सा ऊपर बढ़ना है और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आपको एक वेबसाइट लिंक जो कि मैंने अंडरलाइन कर दी है। तो ये जो आपको वेबसाइट लिंक देखने को मिल रही है ना, आपको इस वेबसाइट लिंक पर सबसे पहले तो क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट लिंक पे क्लिक करोगे, ये लिंक आपकी ऑटोमेटिक गूगल के ब्राउजर से कनेक्ट हो जाएगी और यहाँ पे आपके सामने गूगल का सर्च रिजल्ट शो कर रहा है, जो कि आप लोग भी अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हो। तो जो गूगल का सर्च रिजल्ट आपके सामने शो कर रहा है, सबसे पहले आपको करना क्या है कि जो फर्स्ट वेबसाइट आ रही है Loanpaao डॉट इन की, जिसको मैंने भी अंडरलाइन किया है, आपको इस वेबसाइट पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग इस वेबसाइट पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के साथ ही आप लोग सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट पर। जी हाँ, आप लोग सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल वेबसाइट पे। एंड उस वेबसाइट पे पहुंचने के बाद आपको step by step and process by process ये चीज़ पता चलेगी कि आपको लोन को कैसे अप्लाई करना है एंड कैसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना है लोन को। तो ये चीज़ जानने के लिए आपको इस पर क्लिक करना होगा और ये चीज़ करने के साथ ही आपको जो पहला स्टेप है, पहला प्रोसेस है, वो आपका कंप्लीटली कंप्लीट हो जाता है। अब पहला स्टेप कंप्लीट होने के साथ ही अब आपको बढ़ना है सेकंड स्टेप की ओर। तो मैं बता दूं, आप लोगों के फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर जरूर है जिसे आप लोग आए दिन यूज़ करते रहते हो। फॉर एग्जांपल मेरे फ़ोन में यहाँ पे क्रोम ब्राउजर है, गूगल ब्राउजर है, आपके भी फ़ोन में कोई ना कोई ब्राउजर होगा जिसे आप लोग यूज़ करते होगे। तो कहने का मतलब ये है कि आपको अपने फ़ोन का सिंपल सा ब्राउजर पहले ओपन करना है। जैसे ही आप लोग अपने ब्राउजर ओपन करोगे फ़ोन का, यहाँ पे गूगल का सर्च बॉक्स या फिर गूगल का सर्च इंटरफेस जो आप कहते हो, ये आपके सामने खुल के आ जाएगा। जैसे ही आपके सामने गूगल का सर्च इंटरफेस खुल के आ जाए, यहाँ पे आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा सर्च बार। आपको इस पे ऊपर सबसे पहले तो क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे जाके जो मैं आपको वर्ड बता रहा हूँ, इस वर्ड को जाके आपको सिंपल सर्च करना है, जो कि सर्च करना है आपको Loanpaao डॉट इन, और इस वर्ड को जाके आपको इजीली सर्च कर देना है। जैसे ही आप लोग सर्च कर दोगे, यहाँ पे आपके सामने गूगल का सर्च रिजल्ट शो करने लगेगा, जो कि आप लोग भी अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो आपके सामने फर्स्ट वेबसाइट शो कर रही है, लेकिन इससे पहले यहाँ पे मैंने लिखा क्या है एग्जैक्ट, इसको आपको ध्यान से देख लेना है। और चाहो तो आप इस चीज़ का स्क्रीनशॉट भी ले लो या फिर वीडियो को पॉज करके अभी भी लिख के आ सकते हो। इससे आपके जो गलती करने के चांसेस है ये बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे और इससे मेन फायदा ये होगा आपका कि यहाँ पे आप लोग एग्जैक्ट वर्ड को सर्च कर पाओगे। तो आपको सेम वर्ड को आके इजीली सर्च कर लेना है। जैसे आप लोग सर्च करोगे, यहाँ पे रिजल्ट आ जाएगा जिसका नाम है Loanpaao डॉट इन। और ये जो फर्स्ट वेबसाइट आ रही है आप लोगों के सामने, आपको करना कुछ नहीं है, इस फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक करना है। जी हाँ, आपको इस फर्स्ट वेबसाइट पे क्लिक करना है और जैसे ही आप लोग इस पहली वेबसाइट पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के साथ ही आप लोग सीधा पहुंच जाओगे Loanpaao डॉट इन के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे। एंड वहां पहुंचने के बाद आपको पता चलेगा कि आखिर वो कौन सी ऑनलाइन लोन एप्लीकेशन है जिसकी हेल्प से आप लोग इजीली टेन थाउजेंड रुपीज़ तक का Instant Loan Apply कर सकते हो और कैसे अप्लाई कर सकते हो। और उसके लिए आपको इस वेबसाइट पर करना होगा क्लिक। वेबसाइट पर क्लिक करने के साथ ही आपको थोड़ा सा इंतजार करना है, जहाँ पे जो हमारी वेबसाइट है Loanpaao डॉट इन की वो खुल के आ चुकी है, जैसे कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं। वेबसाइट खुल के आने के साथ ही यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में थ्री बार्स का ऑप्शन मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। सबसे पहले तो इस पर क्लिक करोगे काफी सारे लोन के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। जब इतने सारे लोन के ऑप्शन देखने को मिले, इसमें से आपको एक ऐप लोन का सेक्शन मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग इस ऐप लोन के सेक्शन पे क्लिक करोगे आपका ऐप लोन का लेवल खुल जाएगा। ऐप लोन का लेवल खुल जाए तो यहाँ पे आपको राइट साइड में एक सर्च बार दिख रहा है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करोगे, अब यहाँ पे जाके जो मैं वर्ड सर्च कर रहा हूँ इस वर्ड को आपको, आपको सिंपल जाके सर्च करना है, जो कि है mpokket, और mpokket डाल के आपको सिंपल कर देना है सर्च। जैसे आप लोग mpokket डाल के सर्च कर दोगे आपके सामने गूगल का सर्च रिजल्ट शो करेगा, जो कि है mpokket Loan App से लोन कैसे ले। ये आपके सामने आर्टिकल आ चुका है और ये जो आपके सामने लोन एप्लीकेशन दिखाई गई है, आज हम इसी लोन एप्लीकेशन के माध्यम से लोन लेने वाले हैं, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो आपके सामने ये जो आर्टिकल आया है mpokket Loan App से लोन कैसे ले, आपको इजीली इस आर्टिकल पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इस आर्टिकल पे क्लिक करोगे आर्टिकल ओपन होगा, जानकारी मिलेगी कि आखिर ये mpokket Loan App है क्या, लोन कैसे देती है, कितना देती है और सबसे मेन बात mpokket Loan App से लोन अप्लाई कैसे करना है। तो सारी जानकारी यहाँ पे मिलेगी। पूरी जानकारी को आप लोगों को ध्यान से पढ़ना है, ध्यान से पढ़ने के बाद नीचे जाना है और यहाँ पे मिलेगा आपको अप्लाई नाउ का बटन, जो कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो ये जो आपके सामने अप्लाई नाउ का बटन मिल रहा है, आपको करना कुछ नहीं है, इस अप्लाई नाउ के बटन पे आपको क्लिक करना है सबसे पहले तो। तो जैसे ही आप लोग अप्लाई नाउ के बटन पे क्लिक कर दोगे वहां पे आप लोग सीधा पहुंच जाओगे mpokket Loan App के मेन होम पेज पे, जैसे कि आप लोग अपनी मोबाइल स्क्रीन पर देख पा रहे हो। और यहाँ पे आने के बाद आपको सबसे पहले साइन अप करना होगा, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है और प्रोसीड के बटन पे क्लिक करना है। ओटीपी आएगा, ओटीपी को फिल कर देना है और इजीली आप लोग आ जाओगे। और सबसे पहले आपको परमिशन देना है, जैसे आप सारी एप्लीकेशन में परमिशन देते हो, परमिशन देने के बाद अलाउ के बटन पर क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पे आने के बाद आपको रजिस्टर पर्सनल डिटेल्स पे ऑप्शन पे क्लिक करना है और साइन अप विद गूगल के ऑप्शन पे क्लिक करके कोई ना कोई जीमेल अकाउंट सेलेक्ट करके आपको इजीली साइन अप कर लेना है। साइन अप करने के बाद आपको परमिशन को अलाउ करना है और यहाँ पे आपके सामने जो है सारी चीज आ चुकी है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको टोटल बोरोविंग लिमिट कितनी दी गई है, पाँच सौ रुपए से लेकर दस हजार रुपए तक का आप इजीली लोन ले सकते हो, जो कि एज अ Instant Loan आप लोग ले सकते हो। और यहाँ पे जैसे मैंने दो हज़ार सेलेक्ट किया हुआ है कि मुझे दो हज़ार रुपए तक का लोन चाहिए इंस्टेंटली, और रिक्वेस्ट के बटन पे जैसे मैं क्लिक कर दूंगा तो यहाँ पे देख सकते हो कि मेरी डेट ऑफ बर्थ पूछी जा रही है, जो कि केवाईसी वेरिफिकेशन है। केवाईसी वेरिफिकेशन और जितनी भी डिटेल्स यहाँ पे पूछी जा रही है, ध्यान रखना मन से कुछ नहीं भरना है, डॉक्यूमेंट में जो आपके दिया गया है ना वही भरना, तभी आपकी सारे के सारे प्रोसेस को अच्छे से चेक किया जाएगा। और जितना अच्छा आपने डॉक्यूमेंट सारी डिटेल्स लेकर भरा होगा वैसे ही उतना जल्दी आपका लोन यहाँ से इजीली आपको अप्रूव्ड मिलेगा। फिर आपको डेट ऑफ बर्थ भरने के बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना पैन कार्ड का नंबर भरना है, जो कि मैंने कहा था पैन कार्ड आधार कार्ड साथ में रखना, तो पैन कार्ड का यहाँ पे नंबर डालना है, फोटो अपलोड करनी है और सबमिट के बटन पे आपको सबमिट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कि फाइव स्टेप्स जो कि आपका इजीली आपका लोन अप्लाई करने में हेल्प करेगा। सबसे पहले आपको एक सेल्फी लेनी है, इस पर क्लिक करके पर्सनल इन्फॉर्मेशन में यहाँ पे आपको जानकारी देनी है जो कि आपके आधार कार्ड पैन कार्ड से एग्जैक्ट मैच करे। सेल्फी वीडियो चाहो तो डाल दो कि आपको लोन क्यों चाहिए, आप रीजन बता सकते हो। स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन अगर आप स्टूडेंट हो तो अच्छी बात है, और नहीं हो कोई बात नहीं है। बिट्स एंड पीसेस को छोड़ दो एंड बैंक अकाउंट की डिटेल्स डाल दो जिसमें आपको अपना लोन अमाउंट मंगवाना है। और ये करने के बाद आपको कंटिन्यू के बटन पे इजीली क्लिक कर देना है और यहाँ पे फिर आपका रजिस्ट्रेशन पर्सनल डिटेल्स का ऑप्शन आएगा और सारी डिटेल्स भरने के बाद जो है आपका इजीली रजिस्टर के बटन पर क्लिक कर दोगे और आपका एक तरह से जो लोन है वो आपका सबमिट हो चुका है। जब लोन आपका mpokket से सबमिट हो जाएगा तो आपको वेट करना है सबसे पहले तीस मिनट तक। थर्टी मिनट्स में आपका ई के वाई सी वेरिफिकेशन हो जाएगा और एक से दो घंटे के अंदर आपका जो लोन अमाउंट है इंस्टेंटली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो ये बहुत आसान तरीका है जहां से आप लोग mpokket से लोन ले सकते हो। बाकी अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई तो नीचे कमेंट्स में पूछो, डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम के लिंक है वहां पूछो, या फिर मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Tata, good bye.